नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी जानकारी, ऐसे टिप्स लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट होते हैं। तो दोस्तों, चलिए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आज की वीडियो में हम अमरूद की बात कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अमरूद हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है, चाहे वह कच्चा हो चाहे वह पका हुआ हो। दोस्तों, अमरूद ही नहीं, अमरूद की पत्तियां भी बहुत ज़्यादा हमारे लिए फायदेमंद साबित होती हैं। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको अमरूद से कुछ ऐसे उपाय बताती हूँ जिनका आपका बहुत ज़्यादा लाभ हो सकता है। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं इन उपायों की। आपका वक्त ना जाया करते हुए मैं आपको कुछ उपाय बताती हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं आधा शीशी की, यानी कि आधे सर में जो दर्द होता है दोस्तों, उसे माइग्रेन की प्रॉब्लम भी कही जाती है। आधे सर के दर्द में कच्चे अमरूद को सुबह पीस कर लेप बनाएं और उसे अपने मस्तिष्क पर लगाएं, तो इससे आपको बहुत ज्यादा फायदा होता है। चलिए दोस्तों, अब मैं इसकी प्रक्रिया आपको पूरे अच्छे तरीके से समझाती हूँ। सूर्य उदय से पहले ही आपको उठना है। कच्चे अमरूद को पत्थर पर घिस के जहाँ आपके दर्द हो रहा है उसी जगह आपको लगाना है। वहाँ खूब अच्छी तरह से लेप कर दे, जिससे आपका माइग्रेन यानी कि सर का दर्द बिल्कुल बंद हो जाएगा और आप बिल्कुल टेंशन मुक्त हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, इसका प्रयोग दिन में तीन से चार बारी करना चाहिए। अगर आप इसका प्रयोग दिन में तीन से चार बारी करेंगे तो आपको आधा सर का दर्द यानी कि माइग्रेन जैसी समस्या से बिल्कुल छुटकारा ही पा देंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ऐसा एक महीने तक लगातार करते हैं तो आप देखेंगे कि आपको बहुत ही ज्यादा आराम मिलेगा और आपने जो लाखों रुपए खर्च कर दिए माइग्रेन की इस समस्या के लिए, आपको ये अचंभा भी होगा कि ये छोटा सा अमरूद आपकी जिंदगी बिल्कुल ही बदल देगा। आपकी दुखियारी जिंदगी से आपकी जिंदगी में खुशहाली आ जाएगी और आपको माइग्रेन जैसी समस्या भी कभी नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको बवासीर का इलाज बताती हूँ। बवासीर को दोस्तों पाइल्स भी कहा जाता है। पाइल्स का इलाज अमरूद से बहुत अच्छा हो जाता है। सुबह खाली पेट 200 से 300 ग्राम अमरूद नियमित रूप से सेवन करने से बवासीर में लाभ मिलता है। पके अमरूद को खाने से पेट का कब्ज खत्म होता है, जिससे बवासीर के रोगियों को दूर होता है। अब मैं आपको इसका कारगर उपाय बताती हूँ कि आपको इसका उपयोग कैसे करना है और आपको कैसे कैसे करना है। एक महीने तक रोजाना सुबह खाली पेट 250 ग्राम अमरूद खाने से बवासीर ठीक हो जाती है। बवासीर को दूर करने के लिए सुबह खाली पेट अमरूद खाना उत्तम होता है। मल त्याग करते टाइम बाएं पैर यानी कि दोस्तों लेफ्ट पैर के ऊपर ज्यादा जोर देकर बैठेंगे तो आपको इस तरह मल भी साफ आएगा। इस प्रयोग से बवासीर नहीं होती और आपका मल भी साफ हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आप इसका प्रयोग करेंगे तो आपको बवासीर नाम की कोई बीमारी का सामना करना ही नहीं पड़ेगा।
जी हाँ दोस्तों, दांतों के दर्द को भी करता है दूर। चलिए अब जान लेते हैं कि आपको दांतों के दर्द से कैसे छुटकारा पाना है। अमरूद की कोमल पत्तियों को चबाने से दांतों की पीड़ा नष्ट हो जाती है। अमरूद के पत्तों को दांतों से चबाने से बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। अमरूद के पत्तों को जल में उबाल लें, फिर इसमें जल में फिटकरी घोलकर कुल्ला करने से आपके दांतों का दर्द खत्म हो जाता है। तो दोस्तों, देखा आपने कि अमरूद के कितने ही फायदे हैं। तो इन सब फायदों का प्रयोग कर आप अपने लिए बिल्कुल समस्या मुक्त हो जाइए। तो दोस्तों, बाहर के केमिकल युक्त प्रोडक्ट ना यूज़ कर कर आप इन घरेलू चीज़ों का इस्तेमाल कर अपने आप को पाइए स्वस्थ। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटते हैं एक नए वीडियो एक नए टिप्स के साथ। तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा।